तुम्हारी ही तरह आलसी और पैसों का भूखा पेकॉन जो कि मेट्रो की ओर भागता है। आलस तो इतना है कि शायद ऑफ़िस में डांट ही पड़ती, लेकिन चलो जैसे तैसे ऑफ़िस ये पहुँच जाता है, जहाँ फिर थोड़ा वक्त निकालते ही सोचता है कि थोड़ा गेम खेला जाए। लेकिन तभी एंट्री होती है इसके बॉस की। इसका बॉस आते ही देखता है कि ये क्या कर रहा है। तभी स्मार्ट तो है ही अपना भाई, फटाक से स्क्रीन चेंज कर देता है और बॉस को लगता है कि ये अपना काम कर रहा है। जैसे तुम करते हो, मम्मी के आती जूम मीटिंग खोल दी और मम्मी के जाती कुछ और जूम करते हो। खैर ये लड़का काम करने के बाद ही सोचता है कि इसको घर जाना चाहिए और भागते जैसे ही आगे जाता है, सामने बॉस मिल जाता है। बॉस इससे पूछता है कि तुम्हारा अभी भी बहुत काम बाकी है, लेकिन ये बॉस को समझा ही रहा था कि तभी इसको गुस्सा आता है और ये बॉस पे चिल्लाने लगता है कि मैं तुम्हें कोर्ट में लेके जाऊँगा। और फिर सब लोग इसकी तारीफें करते हैं कि भाई क्या ही हीरो है भाई, आज तो दिखाई दिया इसने। लेकिन तभी इसको पता चलता है कि ये तो बस इसका सपना था, इसकी भी अपने बॉस से फटती है, जैसे कि तुम लोगों की तुम्हारी टीचर्स से। मेरी तो नहीं फटती भाई, साफ़ सिंपल। अब ये बेचारा चुपचाप डेस्क में बैठ कर काम ही कर रहा था, फुल बोर हो चुका है ये, इसको बहुत नींद आ रही है। तभी इसका दोस्त मैसेज करता है और इतना थक चुका था कि मैसेज करते करते ही अपना फ़ोन डस्टबिन में फेंक देता है और जैसे ही डस्टबिन से उठाने वाला था तभी डस्टबिन से काफ़ी सारे छर्रे निकलते हैं और तभी इसको एक अनजान सा टेलीपैथिक पोर्टल दिखता है और जिसके अंदर घुसते ही और तभी इसकी आँख खुलती है और ये दस साल पीछे आ चुका है, जहाँ इसका दोस्त मायंग उसको उठाता है और कहता है कि भाई जल्दी चल ले वरना अटेंडेंस मिस हो जाएगी। बंदे की आँखें खुलती है, उसको पता चलता है कि अपनी कॉलेज लाइफ में आ चुका है, जहाँ तभी इसके मुँह का आगे एक स्क्रीन आती है, जहाँ स्क्रीन में इसका पूरा डाटा होता है कि इसका नाम पेकवान है, ये एक उन्नीस साल का मेल है जो कि सुए यूनिवर्सिटी में पढ़ता है और पैसे के नाम पे भाई के पास सिर्फ़ पांच हज़ार रुपए हैं। तभी वहाँ पे इसका असिस्टेंट आता है जिसका नाम रिजेस्ट है और इसको बताता है कि पैसे बढ़ाओ स्कीम क्या है। ये सुनते ही अपना प्रोटैगनिस्ट बहुत खुश होता है, क्योंकि सिस्टम का काम यही था कि चाहे प्रॉफिट कमाए चाहे लॉस कमाए, इसको हमेशा प्रॉफिट ही होगा। जहाँ ये सिस्टम इसको बताता है कि देखो तुम्हें जो पैसे मिलेंगे तुम वो इन्वेस्ट कर सकते हो, उसका थोड़ा पार्ट हमें भी दे देना। लेकिन अपने हीरो को समझ नहीं आता कि अगर वो लॉस में चला गया तो उसके जितने पैसे होंगे वो उसको वापस मिल जाएँगे। और तब ये मन ही मन खुश होता है कि अगर ये बात है ना तो ये सारे पैसे मैं अपने पास रखूँगा। और तब ये रिचेस्ट इसको थोड़ा रूल समझाता है कि भाई देखो ऐसा है, अपनी मर्ज़ी से तुम कहीं भी पैसा नहीं लगा सकते, अगर तुमने ऐसा किया तो भाई तुम्हें कोई नहीं बचा सकता। आगे अपने असिस्टेंट को कहता है कि देखो तुम बाद में आना, मैं थोड़ा सोच लूँ। बैठते ही अपना प्रोटैगनिस्ट यही सोचता है कि इसको कोई ऐसी कंपनी ढूंढनी होगी जहाँ पे हमेशा लॉस ही हो, और उसको मिल जाती है गेमिंग कंपनी, क्योंकि गेमिंग में प्रॉफिट कमाना बहुत मुश्किल होता है और इसलिए उसमें बार बार लॉस होते रहते हैं। जहाँ ये सोचता है कि एक ऐसी गेम बनाएगा जो कि सबसे बेकार और घटिया होगी। इसी सोच के साथ अपना भाई इस सिस्टम से वापस मिलता है, जहाँ ये बताता है कि वो अपनी कंपनी का नाम टेगना टेक्नोलॉजी रखने वाला है और ये गेमिंग नीश पे अपना बिज़नेस खोलेगा। सिस्टम इसकी बात सुन के रजिस्ट्रेशन कर देता है और जाने से पहले इसको धमकी देके जाता है कि कहीं भी पैसे डूबे तो ये तुम्हारी गलती होगी। और इसके मुँह के आगे चौदह दिन की टाइमिंग आ चुकी थी कि इन चौदह दिनों के अंदर इसको गेम बना करके अपलोड करनी है। तभी उसका बेस्ट ही उसके पास आ जाता है, जहाँ ये दोनों मिलकर आइडिया शेयर करते हैं कि हम एक गेम बनाएँगे और इसका दोस्त इसको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताता है जहाँ पे नॉर्मल गेम्स बन सकती हैं। आगे अपना भाई सोचता है कि वो कौन सी गेम बनाएगा और ले दे करके वो रेसिंग पे खोलता है। भाई ने इस गेम को बीस हज़ार येन में खरीदा था और इसको इतना डिफ़िकल्ट बनाता है कि अगर कोई खेलेगा वो पहुँच ही नहीं पाएगा और अपने आप बोर हो जाएगा। और साथ ही साथ उसको काफ़ी महँगा बेचता है और उसको पता था कि बस लॉस होगा, सारा पैसा मेरे पास आएगा। कुछ वक्त बाद ये देखता है कि कोई भी नहीं है जिसने इसकी गेम को खरीदा हो। वेल आगे इसके दोस्त भी आ जाते हैं, इसके दोस्त को कहते हैं कि आना भाई थोड़ा गेम खेलते हैं, लेकिन अपने भाई को थोड़ा आराम करना था। वो बहुत खुश था कि बहुत टाइम बाद आज वो अपने बैचमेट्स के साथ है, क्योंकि पास आउट होने के बाद इसको जॉब मिल गई थी, इसने बहुत सारी गेम भी खरीदी, लेकिन अंदर से खुश नहीं था। तो ये आइए यही सोचता है कि इस बार ये बहुत सारा पैसा कमाएगा और अपने दोस्तों के साथ जिंदगी भर गेम खेलेगा। अगले सीन में हमें गेमिंग यूट्यूबर दिखाया जाता है। हाँ हाँ गेमिंग यूट्यूबर। इसका काम था कि नई नई गेम्स को खेले, उसके ऊपर स्क्रिप्टिंग करके वीडियोस बनाकर अपलोड करे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली काफी वक्त से इसकी कोई वीडियो वायरल नहीं हुई थी, जिसके कारण भाई को कोई भी लोग स्पॉन्सर नहीं कर रहे थे। तो ऐसी रैंडम स्क्रोलिंग के दौरान ही इसको अपने प्रोटैगनिस्ट की गेम मिलती है। शुरुआत में ये बार बार हारा जा रहा था क्योंकि ऑब्वियसली गेम बनाई इस तरीके से गई है। ये काफी फ्रस्ट्रेटेड हो जाता है, बहुत गुस्सा भी आता है इसको, जहाँ तभी अपना मन शांत करके बहुत रिलैक्सिंग के साथ इस गेम को वापस खेलता है। और आठ घंटे चालीस मिनट के बाद इसने फाइनली ये गेम कंप्लीट कर दी थी। और तभी चेक करता है कि स्क्रीन में लिखा हुआ है कि मुबारक हो, आपने इतने घंटे पर बात कर दी है। और ये सुनते ही भाई थोड़ा सा डीमोटिवेट फील करता है। मैं भी कर जाऊंगा डीमोटिवेट अगर तुमने सब्सक्राइब नहीं करा तो अभी कर दो। वेल आगे इधर अपना कैरेक्टर आराम से कॉलेज में बैठा हुआ था। फिर तभी वो अपने असिस्टेंट से पूछता है कि मैंने कितने पैसे कमा लिए। वो बताता है कि उसने बस दो तीन हजार रुपए कमा लिए हैं और बहुत कम लोगों ने उसकी गेम को डाउनलोड किया है। आगे तभी दो लड़कों की बात सुनता है जो लोग बात कर रहे थे एक आठ घंटे वाली गेम के बारे में, और या वो ऑब्वियसली उसी यूट्यूबर के बारे में बात कर रहे थे जिसने अपने हीरो की गेम के ऊपर वीडियो बनाई है। आगे हीरो भागते हुए अपने हॉस्टल की ओर जाने लगता है क्योंकि वो देखता है कि धीरे धीरे करके गेम पॉपुलर हो रही है और इसके आठ हजार से ज्यादा डाउनलोड्स हो चुके हैं। उसके मन में ये था कि यार रत्ती भर भी अगर इसमें प्रॉफिट आ गया तो मेरे सारे पैसे डूब जाएंगे। जहाँ आगे जाके वो लोगों के रिव्यूज पढ़ता है, किसी ने बहुत अच्छे लिखे थे और किसी ने बहुत बेकार लिखे थे। लेकिन तभी उसका दोस्त उसको वीडियो दिखाता है उस यूट्यूबर की जिसने अपने भाई की गेम का रोस्ट किया था कि ये कितनी बकवास गेम है, और बस उसी के चक्कर में सारे लोगों को क्यूरियोसिटी मस्ती है और सब लोग इसको खेलना चाहते थे। लोगों के अंदर यही कीड़ा था, वो जानना चाहते थे कि भाई ऐसा क्या है कि ये बंदा इरिटेट हो गया। इधर अपना प्रोटैगनिस्ट सोचता है कि अपनी गेम के बारे में गंदा रिव्यू लिखेगा, लेकिन तभी उसको पता चलता है कि सब लोग सिर्फ क्यूरियोसिटी में इसको खेल रहे हैं। जहां तभी इसका दोस्त भी खेलने लगता है और वो फ्रस्ट्रेट होकर उसको बताता है कि भाई जिसने भी गेम बनाई है ना वो एक बहुत बड़ा स्कैमर है और उसने सबको स्कैम किया है। इधर अपना हीरो स्क्रीन में देखता है और सिर्फ सात दिन और बचे थे, और भाई ये भी समझ गया था कि जिस लॉस से इसको प्रॉफिट होने वाला था उसका अब लॉस ही होगा। समझ रहे हो ना क्रोनोलॉजी कि अगर इस गेम में प्रॉफिट हुआ तो उसका कुछ परसेंट वो उस असिस्टेंट को देगा और अगर बिल्कुल भी प्रॉफिट नहीं हुआ तो वो सारा पैसा इसको वापस मिल जाएगा। बाकी कॉमर्स वाले बुद्धिमान है, वो लोग समझ ही गए होंगे। सीन शिफ्ट होता है और हमें फिर एक हॉट सी सेक्रेटरी दिखाई जाती है, I mean एक हॉट सी, जहां उसके बॉस को इस गेम के बारे में पता चल चुका था और वो चाहता था कि वो जल्द से जल्द इस गेम को खरीद ले। वो सेक्रेटरी अपने बॉस के साथ थोड़ी मस्ती करती है और उसको मना करने की कोशिश करती है, लेकिन बॉस गुस्से में उसको फायर करके कह देता है कि तुम किसी काम की नहीं हो। इधर हम अपने हीरो को देखते हैं, बेचारे को दो हफ्ता हो चुका था और अभी तक उसने आठ लाख रुपए कमा लिए थे। आगे इसका सिस्टम इसके पास आता है और उसको बधाई देता है कि तुम्हारी गेम सक्सेसफुली आगे निकल चुकी है और आगे बताता है कि तुम्हारा अगला राउंड होगा जहां तुम्हें गेम की मदद से तीस लाख रुपए कमाने हैं। सुनते ही ये बंदा काफी खुश होता है, लेकिन तब इसको पता चलता है कि ये सिर्फ और सिर्फ तीस दिन के अंदर करना होगा। सीन शिफ्ट होता है और अपना हीरो लेटा हुआ था और बेचारा यही सोचता है कि यार आठ लाख का प्रॉफिट है और मुझे ये लोग सिर्फ़ कुछ हज़ार रुपए देंगे। तभी अपने दोस्तों के साथ गेम खेलने लगता है। बीच में सभी लोग हारने लगते हैं और इन सभी का दोषी अपने हीरो को ठहराते हैं। तभी हीरो का दोस्त मायांग उसके ऊपर चिल्लाता है और हीरो को एक आइडिया आता है। उसके बाद से कॉलेज हो या फिर कहीं और हो, अपना हीरो अपने दोस्त मायांग को बहुत गंदी नज़रों से देखता है। समझ रहे हो ना, थोड़ा गेइश नज़रों से। ये बंदा भी समझ चुका था कि अपना प्रोटैनिस्ट पागल हो गया है। लड़की की जगह इसको लड़के पसंद आ रहे हैं। तभी रुककर ये आपस में बात कर ही लेते हैं, जहाँ हीरो इसको बताता है कि इसको एक और गेम बनानी है और तभी अपने बेस्टी को पैसे का लालच देता है और वो इसकी बात मान चुका था। लेकिन शर्त यही थी कि किसी को भी इस बारे में ना बताएँ। आगे हीरो का दोस्त भागते हुए काफ़ी सारी कोडिंग बुक लेकर आता है, जहाँ हीरो समझाता है कि इसकी ज़रूरत नहीं है, हमारे पास एक स्पेशल वेबसाइट है, उसी के अंदर काम करना है। आगे हीरो का दोस्त तो सो जाता है, लेकिन अपना हीरो काफ़ी खुश था, क्योंकि अब गेम एक ऐसा बंदा बनाएगा जिसमें भरोसा नहीं किया जा सकता। अगली सुबह अपना हीरो एक मोबाइल कार्ड गेम को सिलेक्ट करता है, क्योंकि उसको पता था कि मोबाइल गेम वाले काफ़ी कंजूस होते हैं और आसानी से पैसा खर्च नहीं करते। जहाँ तभी वो उस कार्ड गेम को काफ़ी भारी कीमत देकर ले लेता है और फिर वो अपने दोस्त को यहाँ खिलाने लेकर आता है और उसको कहता है कि भाई तुम स्टोरी रीराइट कर दो गेम की। इधर इसका दोस्त भी बहुत खुश था कि पूरी स्टोरी को घुमाने वाले हैं, जहाँ हीरो उसको और प्रोत्साहित करके कहता है कि भाई मैं तुझे तीन हज़ार रुपए दूँगा डेली के। इधर हमें यही बॉस दिखाया आता है जिसका सेक्रेटरी उसको बता रहा होता है कि जो टेनगेन टेक्नोलॉजी है, ये अब तीसरी गेम पे काम कर रही है। वैसे गेम बहुत बकवास है, इसको कोई भी नहीं खेलता, मुझे पक्का श्योर है कि बकवास जाने वाली है। बॉस को कहता है कि तुम भी मेरी उस पुरानी सेक्रेटरी की तरह हो तो बेहतर होगा तुम भी फायर हो जाओ। और हाँ वो इस बंदे को भी निकाल देता है। आगे अपना हीरो मनी मन बहुत खुश होता है कि उसके दोस्त ने इतनी घटिया तरीके से राइटिंग लिखी है कि उसका ना पैसे कमाना पूरा कंफर्म हो चुका है। तभी वो इंटरनेट पे जाके सोचता है कि वो कुछ घटिया और चीप किस्म के आर्टिस्ट को हायर करेगा, जहाँ उसको लूजर पाई नाम की एक आर्टिस्ट मिलती है और अब वो रेडी था कि वो अपनी गेम को पूरी तरीके से बर्बाद करके रहेगा। अगली सुबह ये दोनों ही अपने रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होते हैं, जहाँ इसका दोस्त बताता है कि काम करते हैं थ्री किंगडम्स में हम लोग लड़कियाँ भी रख देते हैं। हीरो उसको मना करता है क्योंकि उसको पता था कि अगर हमने लड़कियाँ रख दी तो सारे एनिमे लवर्स इसको खेलने लगेंगे। आगे हीरो का दोस्त उसको ये भी बताता है कि हमें बेटर ग्राफिक्स के लिए एक न्यू आर्टिस्ट हायर करना होगा, हम उसको ज़्यादा पैसे देंगे ताकि एक अच्छा आर्टिस्ट बने, हमें अच्छी चीज़ें भी बना कर दे। हीरो को बस यही डर था कि भाई अगर उसने चीज़ें अच्छी बना दी तो मेरा लॉस ही होगा। तो हीरो कहता है कि हमें इतना ज़्यादा ओवर हाइप करने की ज़रूरत नहीं है, हम लोग सिंपल नॉर्मल सा और चीप सा काम करेंगे। उन दोनों की बस वही बहस छिड़ती है। उसका दोस्त कहता है कि यार चीप काम से कैसे पैसे आएँगे, कैसे गेम ग्रो होगी। वही हीरो कहता है कि यार तो टेंशन मतलब गेम ग्रो हो ही जाएगी। और इसी लड़ाई के चलते दोनों भाई वो बोट ही पलट देते हैं। आगे पलटने के बाद भाई वो दोनों आगे जाते हैं और अपना हीरो उसको बताता है कि उसने ऑलरेडी एक लूजर पाई नाम से एक आर्टिस्ट हायर कर लिया है। आगे वो बताता है कि उसने जो आर्टिस्ट ढूंढा है वो चीबी स्टाइल में काम करके देगा। फिर उसका दोस्त उससे पूछता है कि भाई एक बात बता, इससे मीटिंग कब करें? हीरो बताता है कि इससे मीटिंग हम लोग आज शाम तक करेंगे। वेल फिर अगले ही सीन हमें दिखाया जाता है कि शाम का वक्त हो चुका है और ये दोनों ही लड़के भाई साहब अंडरवेयर में बैठ के अपनी मीटिंग शुरू करते हैं। ये लोग उस आर्टिस्ट रुआन को बताते हैं कि इनको किस तरीके से चीज़ें करनी है, जहाँ वो उस आर्टिस्ट को बताते हैं कि देख भाई हमें हर एक कैरेक्टर की ना एक यूनिकनेस चाहिए चीबी स्टाइल में। वो मान जाता है और खटक से कहता है कि भाई वो दो तीन हज़ार युआन लेगा। ये सुनते हीरो का दोस्त उस पर चिल्लाता है कि एक तो तू नया नया खिलाड़ी है और तू इतने ज़्यादा पैसे कैसे मांग रहा है। लेकिन हीरो कहता है कि ठीक है, मैं तुझे पैंतीस सौ देने को तैयार हूँ, तू रेडी हो जा। तभी असिस्टेंट उसको समझाता है कि देखो भाई, अपने काम के तुम रूल्स नहीं तोड़ सकते, ज़्यादा खर्चा नहीं करना। आगे तभी अपना हीरो उस आर्टिस्ट को पूरी बात बताता है कि देख तुझे 20 से 30 दिन के अंदर पूरा काम खत्म करके देना है और ये तेरी मर्ज़ी है तो ये जितना ज़्यादा क्रिएटिविटी डालनी है तू डाल सकता है, हम लोग कोई रोक टोक नहीं करने वाले। और आज जब तू अपना काम पूरा करके दे दे तो हमें दिखाने की भी ज़रूरत नहीं है। ये बोलकर वो लोग मीटिंग को कैंसिल कर देते हैं, जहाँ ये बंदा बहुत ही रोता है। ये बंदा यही सोचता है कि यार फाइनली कितने सालों बाद किसी ने मेरे टैलेंट को अब पहचाना है। इधर अपना हीरो भी काफ़ी रिलैक्स था और खुश था, जहाँ वो सारा का सारा काम अपने दोस्त के ऊपर डाल देता है। मतलब हीरो के दोस्त का काम ही यही है कि इसको हर एक चीज़ में खुद से इन्वॉल्वमेंट लेनी होगी। और हीरो काफ़ी ज़्यादा खुश होता है, उसको पता ही था कि ये इसका दोस्त एक नंबर का दोगला है। जब तक ये पूरी गेम बना के ट्राई करेगा तब तक ये खुद ही ऐसी गलती कर देगा कि गेम कभी कंप्लीट ही नहीं होगी। और अगर कंप्लीट हो भी गई तो गेम इतनी घटिया बनेगी कि वो डायरेक्टली लॉस में जाएगी। और बस मेरे को तो फिर भर भर के पैसे ही मिलने वाले हैं। जहाँ अपना दोस्त यही सोचता है कि वो पाँच डॉलर में इस गेम को बनाएगा या दस डॉलर के अंदर। वो साथ ही साथ ये सोचता है कि एक लॉन्ग लाइफ फ्री की सब्सक्रिप्शन भी रखेगा ताकि इसका पैसा और लॉस में जाए। और बंदा भाई धड़ाधड़ बिना देखे भाई भर भर के ग्राफिक्स खरीद रहा था। बंदे ने बुद्धि में बिठा रखा था कि चाहे कुछ हो जाए मैं पूरे के पूरे तीस के तीस लाख उड़ाऊँगा। इधर हम भाई इस आर्टिस्ट और इसके दोस्तों को देखते हैं। जहाँ इसका दोस्त कहता है कि भाई चीबी स्टाइल में इस थ्री किंगडम को तो बनाया नहीं जा सकता। कहीं से भी स्टोरी मैच नहीं हो रही है क्योंकि स्टोरी कहीं और जा रही है, थ्री किंगडम कहीं और जा रहा है। ज़रूर ये एक बहुत तगड़ा स्कैम है जो ये लोग हमारे साथ करना चाहते हैं। तभी रुआन आर्टिस्ट उन सभी को समझाता है कि देखो स्कैम बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि एडवांस पेमेंट ऑलरेडी हो चुकी है और बाकी का काम करने के बाद हो ही जाएगा। हम लोग को काफ़ी मेहनत से काम करना होगा और क्लाइंट ने तो इस बार कहा भी है कि तुम अपनी मर्ज़ी से जो करना है वो कर सकते हो। उसकी बाद से उसके दोनों दोस्त काफ़ी मोटिवेट होते हैं और लग जाते हैं अपने काम में। आगे फिर हमें कुछ वक्त बाद रात का सीन दिखाया जाता है। हीरो का दोस्त उसको कहता है कि भाई सुन, उठ जा, आर्टिस्ट ने अपना सामान भेज दिया है, अब क्या करना है। अपना हीरो भाई यार बहुत तगड़ी नींद में था और वो मज़े मज़े में कहता है कि अब गेम को अपलोड ही कर दे। जहाँ फिर अपना हीरो का दोस्त उसे गेम का नाम पूछता है और मज़े मज़े में गेम का नाम फैंटम जनरल कह देता है। खैर उसके बाद अपने भाई की नींद खुलती है और उसका दोस्त उसके मुँह के पास आता है और उसको कहता है कि जो गेम थी ना मैंने खेली थी, बहुत सही चल रही है। हीरो तो भाई मानो भूल ही गया था उस गेम के बारे में। जहाँ तभी उसका दोस्त पूछता है कि भाई डिस्क्रिप्शन में हमें क्या लिखना है। हीरो बताता है कि लिख दियो कि एक ऑर्डिनरी नॉर्मल सी कार्ड गेम है। जहाँ उसके दोस्त को लगता है कि ये रिवर्स साइकोलॉजी का इस्तेमाल कर रहा था कि अच्छी मार्केटिंग हो सके, लेकिन इसको क्या ही पता, ये तो चाहता यही है कि पूरे तीस लाख डूबे और ये सारे के सारे पैसे अपनी झोली में आ जाएँ। इधर कुछ वक्त बाद ही अपने हीरो का दोस्त मस्ती कर रहा था बाकी लोगों के साथ। तभी हीरो भागते हुए दरवाज़ा तोड़ते उसके पास आता और उससे पूछता है कि ये क्या है, ये किस तरह की कॉन्सेप्ट डिज़ाइनिंग करी हुई है। हीरो का दोस्त बताता है कि उसी आर्टिस्ट ने करा है और इसी के कहने पे करा है और बंदे ने सिर्फ़ दो हफ़्ते के अंदर ही इतनी तगड़ी कलर ग्रेडिंग करी है। हीरो का दोस्त को बताता है कि तुझे दिख नहीं रहा क्या कितना कूल तरीके से इसने बनाया है। हीरो सारी बातें सुनकर काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड होता है और गुस्से में पेड़ की ओर मुक्का मारता है। उसके मन में यही चल रहा था कि यार इतना तगड़ा बनाया है, कहीं ये गेम फैल ना जाए। इधर फिर इसका दोस्त भी सोचता है कि लगता है पागल हो गया, इसको ऐसे ही छोड़ देता हूँ। आगे हीरो को फ्रस्ट्रेशन में एक आइडिया क्लिक होता है। वो यही सोचता है यार कितनी गेम ऐसी भी तो होंगी जिसमें बेटर स्टोरी लाइन होगी, मोटा पैसा लगता होगा, तब भी वो फ्लॉप जाती होगी। मेरी गेम के साथ ही पक्का ऐसी होगा और फिर आराम से सारे पैसे मेरी जेब के अंदर आएँगे। इधर कुछ वक्त बाद ही हीरो का दोस्त गेम को चेक करता है, जहाँ उसको पता चलता है कि यार सौ लोगों ने उसकी गेम डाउनलोड कर ली है और सौ के सौ लोगों ने उसकी गेम को भर भर के गाली दी है। हीरो का दोस्त काफ़ी गुस्से में आता है और वो अपने हीरो को दिखाता है, जहाँ भाई ये तो मन ही मन बहुत खुश हो चुका था कि चलो भाई ये गेम तो पूरी तरीके से फ्लॉप जाएगी। और उसकी हरकतें देख के हीरो के दोस्त को यही लगता है कि शायद ये पागल हो चुका है ऐसे कमेंट्स देखकर। तभी अपना हीरो उसको समझाता है कि यार चीज़ों को थोड़ा काम नहीं ले, इतनी।
इतनी जल्दी चीजें नहीं होती है, इतना जल्दी फ्रस्ट्रेट होने की जरूरत नहीं है। ये सुन के हीरो का दोस्त भी सारे नेगेटिव कमेंट्स को रिप्लाई करने वाला था, जहाँ हीरो उसको मना कर देता है और उसको कहता है कि ये सब करने की कोई जरूरत नहीं है। हीरो का दोस्त भी यही सोचता है कि हाँ यार इसने ऑलरेडी गेम बना रखी है तो उसको मुझसे ज्यादा एक्सपीरियंस होगा। फिर कुछ वक्त बाद ही हीरो का दोस्त आराम से गेम खेल रहा था, जहाँ तभी आर्टिस्ट का उसको कॉल आता है। वो कॉल करके पूछता है कि क्या उसको मेरे डिजाइन पसंद आए थे, जहाँ वो उसको रिप्लाई देता है कि हाँ तुम्हारे डिजाइन बहुत ज्यादा पसंद आए। इधर ये वहीं पे बैठा हुआ था कि तभी इसके बाकी दोस्त भी आते हैं और पूछते हैं उससे कि रुआन यार तू इतना चिंता क्यों कर रहा है। रुआन बताता है कि यार अभी तक इन्होंने गेम तो रिलीज कर दिया लेकिन उसके ऊपर कोई एड्स नहीं डाले उसको पॉपुलर करने के लिए। जहाँ उसको समझाते हैं कि देखिए यार तू इतनी टेंशन मत ले, हाल ही में गेम रिलीज होगी तो वो थोड़ा टाइम बाद ही करेंगे ये सब। इधर ये बंदा फिर डिसाइड करता है कि आज रात को इस गेम को खेलेगा। वेल ये गेम खेलना शुरू करता है, इसको काफी अच्छा लगता है कि कुआन ने काफी स्पेशल इफेक्ट्स भी डाले हैं इसके आर्ट के ऊपर और गेम खेलते खेलते कुछ चीजों को नोटिस करता है कि जितनी भी चीजें इन्होंने स्टोर में डाली हुई है वो काफी ज्यादा सस्ती हो रखी है और प्लस ये लोग इतने चीप और कम पैसे में इतनी ज्यादा सब्सक्रिप्शन बेच रहे हैं। गेम खेलने के बाद ही वो डायरेक्ट अपने हीरो के दोस्त को कॉल करता है और उससे पूछता है कि भाई ये क्या सीन है, तुम लोग ये क्या कर रहे हो, प्रॉफिट कमाना या नहीं कमाना। आगे फिर वो पूरी बात उसको बताता है कि देखिए गेम बस इसने गेमर्स के लिए बनाई है, इससे इसको कोई प्रॉफिट नहीं करना, एक तरीके की तो इसको चैरिटी मान ले और यही रीजन है कि हम लोग मार्केटिंग के ऊपर जीरो पैसा खर्च कर रहे हैं क्योंकि हमारे सारे पैसे उड़ चुके हैं। उसकी ये बात सुन के भाई अपना आर्टिस्ट रो पड़ता है और वो कहता है कि मुझे पता नहीं था कि वो इतने बड़े इंसान हैं, अगर मुझे पता होता तो मैं कभी भी एक्स्ट्रा पैसे चार्ज नहीं करता। फिर बस होना क्या था, हीरो का दोस्त और ये दोनों आर्टिस्ट वहीं पर रोने लगते हैं। आगे आर्टिस्ट रोते रोते अपने बाकी दोस्तों को भी ये पूरी कहानी सुनाता है और कहते हैं कि सच में मुझे बिल्कुल पता नहीं था कि मिस्टर कुआन का हार्ट बहुत बड़ा है और इस बेवकूफ को क्या ही पता है कि कितनी बड़ी साजिश में है। इधर अपना जो हीरो था वो काफी ज्यादा खुश था कि इतना वक्त बीत चुका है और किसी भी माई की लाल ने एक भी बार इस गेम को डाउनलोड नहीं किया है। खैर चलो मुझे क्या, मेरे तो तीस लाख मेरी जेब के अंदर आएंगे अब। तभी हीरो का दोस्त कूदता हुआ आता है और उससे गले मिलता है। वो उसको बताता है कि भाई अब हम लोग बहुत अमीर होने वाले हैं। वो उससे पूछता है क्यों, क्या हो गया ऐसा। वो बताता है कि अब हमारे पास काफी ज्यादा डाउनलोड्स हो रहे हैं, हम लोगों ने अभी तक टेन येन कमा लिए और दबा के लोग हमें डाउनलोड कर रहे हैं। हीरो हैरान हो जाता है, वो सोचता है एक मिनट ये कैसे हो रहा है, मैंने तो कहीं मार्केटिंग भी नहीं करी और अब क्या हो गया। तब उसको समझ आता है कि ये रुआन the artist ने ये सारा काम किया है। जहाँ जैसे अपना हीरो रुआन the artist को कॉल करता है उसका सारा शक सही निकल चुका था। आगे आर्टिस्ट उसको पूरी कहानी बताता है कि कैसे वो अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था और ऑलरेडी उसकी बाकी आर्टिस्ट के साथ बातचीत है, तो वो उन सभी को ये सारे डिजाइन भेजता है। सारे आर्टिस्ट को ये डिजाइन काफी ज्यादा पसंद आते हैं, जिस वजह से ये लोग इस गेम को प्रमोट करते हैं और देखते ही देखते इनके मल्टीपल डाउनलोड्स बढ़ चुके थे। जहाँ हीरो ये सब सुन के उसको कहता है कि तुम्हें ये करने की क्या जरूरत थी, किसने बोला था तुम्हें। जहाँ अपने इस आर्टिस्ट को ये सारी बातें एकदम कॉम्प्लीमेंट की तरह लगती है। इधर अपना हीरो काफी उदास हो चुका था, उसको समझ नहीं आता कि भाई अब वो क्या करेगा। वहीं इधर हमें इसी बॉस को दिखाया जाता है और जहाँ वो अपने सेक्रेटरी को यही कह रहा था, मैंने तुम लोगों को पहले ही कहा था कि उस गेम को एक्वायर कर लेते हैं, लेकिन तुम ही ने मना करा। सेक्रेटरी बताता है कि सर मैंने तो सारी कोशिश करी थी कि इस गेम को बहुत ट्रोल करा जाए, लेकिन मुझे नहीं पता इतनी जल्दी बूस्टअप कैसे हो गई।
आगे बॉस कहता है कि शायद यही कारण है कि मैं बॉस हूँ और फिर वो बॉस उसको ऑर्डर करता है कि जितनी जल्दी हो सके इस गेमिंग कंपनी को ही खरीद लेते हैं। तो भाई आगे अपने हीरो को कॉल आता है। ये कॉल उसी जगह से था जिस वेबसाइट से इसने गेम बनाकर अपलोड की थी। वो चाहते थे कि उसकी गेम इतना अच्छा परफॉर्म कर रही है तो वो उसको रिकमेंडेशन लिस्ट में डाल दे। हीरो को गुस्सा आता है, वो तुरंत इनकार करने को तैयार था क्योंकि उसको लगता था कि अगर रिकमेंडेशन लिस्ट में गई तो शायद और पॉपुलर हो जाएगी। लेकिन तभी फिर उसको रियलाइज़ होता है कि अगर उसने ये सब करा तो शायद वो रूल्स को ब्रेक कर देगा। तभी वहाँ पे इसका रिचेस्ट असिस्टेंट आता है और कहता है कि तुम्हें रूल्स ब्रेक नहीं करने हैं और बस फिर उसकी चप चप सुन के अपना हीरो रिकमेंडेशन लिस्ट में अलाउंस कर देता है। आगे हीरो उससे कहता है कि यार जो भी प्रॉफिट बन रहा है तुम कुछ ज़्यादा ही बना रहे हो और मुझे बहुत कम बन रहा है तो मैं चाहता हूँ कि तुम कन्वर्जन रेट को चेंज कर दो। भाई असिस्टेंट डायरेक्ट मना कर देता है मुँह पे, कहता है कि नहीं, जो कॉन्टैक्ट में लिखा है वही होगा। इधर फिर हमें दिखाया जाता है कि इसका असिस्टेंट इसको कहता है कि अब अगले मिशन के लिए रेडी रहना है क्योंकि तुमने बहुत सारे पैसे कमा लिए हैं। और अगला मिशन था कि भाई अपने हीरो को नब्बे दिनों के अंदर पाँच लाख से ज़्यादा रुपए उड़ाने हैं। ये सुन के अपना हीरो काफ़ी परेशान हो जाता है क्योंकि बहुत बड़ी बात है कि इतने कम वक्त में इतना ज़्यादा पैसा उड़ाना है। इधर असिस्टेंट उसको कॉन्ग्रेचुलेट करता है कि एक परसेंट के हिसाब से तुमने दो लाख से ज़्यादा येन कमा लिए हैं और तुम्हारी गेम ने इतना ज़्यादा परफॉर्म किया है, मैंने कभी एक्सपेक्ट भी नहीं किया था। इधर भाई ये असिस्टेंट से कहता भी है कि यार पैसे मत जोड़ो यार इतने, प्लीज़ मैं तुम्हारे सामने हाथ जोड़ रहा हूँ यार, चीज़ों को ठीक कर दो। असिस्टेंट तो है ही पैसों का भूखा, वो उसको मना कर देता है। इधर हमें यही बॉस दिखाया जाता है जो कि साफ़ साफ़ अपने सेक्रेटरी को कह देता है कि देखो मुझे नहीं पता, मैं चाहता हूँ कि अभी के अभी हम उस तगड़ा टेक्नोलॉजी को अभी हायर कर ले, चाहे हमें कितनी भी कीमत क्यों ना चुकानी पड़े। इधर अपना हीरो नॉर्मल अपने स्टेडियम के पास आके बैठा हुआ था और यही सोचा जा रहा है कि यार मैं अब किस चीज़ पे पैसा लगाऊँ, कौन सी ऐसी गेम बनाऊँ जिसमें मुझे लॉस ही लॉस हो। तभी उसको अपने बेस्ट फ्रेंड का कॉल आता है और उसको पता चलता है कि लोग उसकी कंपनी को खरीदना चाहते हैं। और ये सुनते ये जो रोबो था साइड में उसके आ जाता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू the rules अपना हीरो अपनी कंपनी को नहीं बेच सकता। भाई ये लोग मुँह मांगी कीमत देने को तैयार थे, ये लोग पचास लाख रुपए भी देने को तैयार थे। अपना हीरो तो पागल हो चुका था, लेकिन तभी वो कहते हैं कि हम लोग यार एक दो करोड़ देने को भी तैयार हैं। लेकिन वही है ना, हीरो ये सुन के बौखला आता है, लेकिन तब भी कुछ कर नहीं सकता था। हीरो उनको मना करने को कहता है, जहाँ वो कहते हैं कि अगर आप हमें कंपनी नहीं बेचना चाहते तो हम आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। हीरो फाइनली उनको कहता है कि नहीं यार, उसको मना कर दे। जहाँ सेक्रेटरी ये सारी बातें आकर उसको बता देता है और वो ये भी कहता है कि उल्टा वो हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, सर अब क्या करना है। भाई ये बॉस बहुत गुस्से में आ चुका था और कहता है कि अब मैं इसको बताता हूँ कि मैं क्या कर सकता हूँ। इधर अपने हीरो और उसके दोस्त को देखते हैं जो कि आराम से अपना मील एंजॉय कर रहे थे। अपना हीरो काफ़ी उदास था, जिसे देखकर अपना दोस्त कहता है कि यार तू उदास क्यों है, तुझे तो और खुश होना चाहिए। अपना हीरो बिल्कुल भी खुश नहीं था क्योंकि उसने जो गेम बनाई थी वो आराम से बहुत ज़्यादा पैसे छाप रही थी, लेकिन अपने हीरो को तो सिर्फ़ एक परसेंट ही उसका मिल पा रहा था। तभी इन्होंने जितना खाया था उसका वेटर्स बिल लेकर आती है और देखते ही भाई कुआन के दोस्त की फट चुकी थी। तो वो अपने दोस्त से कहता है कि क्या मुझे एडवांस पेमेंट मिल सकती है। कुआन उसकी बात सुन के कहता है कि एक मिनट मैं बाहर पूछ कर आता हूँ। वो फिर डायरेक्ट असिस्टेंट से पूछता है, जहाँ कहता है कि हाँ ठीक है, तुम इसकी पेमेंट कर सकते हो। जहाँ वो जाकर कंपनी के पैसों के थ्रू अपने दोस्त की पेमेंट कर देता है। तभी वो जिस रेस्टोरेंट में बैठे हुए थे वहाँ पे टीवी में एक न्यूज़ आती है कि एक बड़ी कंपनी ने एक ऐसा एआई बना लिया है जिससे ये लोग वेदर फोरकास्टिंग कर सकते हैं। ये न्यूज़ सुनते ही अपने हीरो का दोस्त को कहता है कि काश किसी दिन हम लोग एक बड़ी गेम बना सके। हीरो को तुरंत आइडिया आता है, वो सोचता है कि अगर उसको ज़्यादा पैसे खर्च करने होंगे तो वो आराम से भर भर के बड़ा स्टाफ हायर करेगा, बहुत सारे लोग हायर करेगा, काफी सारा सामान चाहिए होगा, जिसमें आराम से भर भर के इनके पैसे तो उड़ ही जाएंगे। तभी हीरो दुखी भी होता है क्योंकि उसको समझ ही नहीं आता कि कंपनी को कैसे शुरू किया जाए। लेकिन तभी उसके और उसके दोस्त को आइडिया आता है, जहां वो दोनों यही सोचते हैं कि वो लोग एक एजेंसी को हायर करेंगे। और फिर तभी सीन शिफ्ट होता है और हमें फायरी स्काई के प्रोड्यूसिंग ऑफिस को दिखाया जाता है। इधर हमें एजेंसी का हेड दिखाया जाता है जिसके पास उसकी कलीग आती है, जहाँ पे वो अपना एक रेजिग्नेशन उसको थमा कर कहती है कि मेरे एक बड़े सपने हैं और मुझे नहीं लगता वो यहाँ पे पूरे होंगे। ये बोलकर वो वहाँ से चली गई थी और असल में सारा प्लान उसी के बाप का था क्योंकि लड़की बहुत अमीर घराने की है। इधर हम एजेंसी के बाहर अपने हीरो और उसके दोस्त को देखते हैं। तभी यहाँ पे ये लॉरेंस नाम का आदमी आता है। उसको देख के यही लगता है कि हमारे हीरोज यहाँ पे जॉब लेने आए हैं, जिस वजह से वो उनसे काफी बदतमीजी से बात करता है। आगे अपना हीरो बताता है कि वो यहाँ पर किसी को हायर करने आए हैं और वो लोग ज्यादा से ज्यादा सैलरी पे करने को तैयार हैं। उनकी बातें सुन के फिर अब उनसे तमीज से पेश आता है और उनसे प्यार से बात करता है और वो कहता है कि हम एक ऐसे लोग आपको देंगे कि अगर आप बाहर भी होंगे तो भी आपको प्रॉफिट कमा कर देते रहेंगे। उसकी बात सुन के अपना हीरो थोड़ा गुस्से में आता है क्योंकि वो बिल्कुल नहीं चाहता कि वो प्रॉफिट कमाए। जहाँ गुस्से में कहता है कि मुझे एक फीमेल सेक्रेटरी हायर करनी है, बाकी मैं सब चीज खुद संभाल लूंगा। ये सुनते हुए बंदा उसको हॉलिक्स की प्रोफाइल दिखाता है। वो बताता है कि 28 साल की है और उसको 3 से ज्यादा लैंग्वेजेस आती हैं और उसने काफी ज्यादा कंपनीज में काम भी किया हुआ है। उसकी बात सुन के वो एग्री कर जाता है। जहाँ आगे जाते हुए अपने हीरो की नजर उसी लड़की पे पड़ती है जो कि इसी की गेम की न्यूज सुन रही थी। जहाँ तभी लड़की उस पर चिल्लाती है और कहती है कि बेवकूफ, तुम्हें तो क्या ही पता वो कितनी अच्छाई से काम कर रहे हैं। अपना हीरो इस बारे में ज्यादा बात नहीं करता। जहाँ अपने हीरो की 2 बजे मीटिंग सेट हो चुकी थी। आगे ये आकर उसी लड़की से पूछता है कि तुम्हें अब क्या करना है। वो बताती है कि इसको टेंगा टेक्नोलॉजी में ज्वाइनिंग करनी है और फिर लड़की को समझाता है कि तुमने जिससे बदतमीजी से बात करी वो उसी कंपनी का मालिक है। ये सुनते ही बेचारी भागते हुए उसके पीछे निकल जाती है। आगे अपना हीरो कैफे में बैठा हुआ था जहाँ पे उसकी मुलाकात ही सेक्रेटरी से होती है। बात करके हीरो को पता चलता है कि कितनी टैलेंटेड और अच्छी लड़की है। वो उससे कहती है कि आपकी और कोई ख्वाहिशें होंगी। हीरो मना कर देता है। वो उसको कहता है कि देखो बात ऐसी है कि कंपनी के जो भी डिसीजंस होंगे वो सब के सब मैं लूंगा, बाकी में तुम्हें शामिल किया जाएगा। आगे वो फिर पूछती है तो मुझे ऑफिस कब से ज्वाइन करना है। इधर हीरो कहता है कि चलो तुम मेरे साथ चलो, हम ऑफिस देखने जाएंगे। आगे उनको शेड वाटर स्टेट का सबसे महंगा ऑफिस मिलता है। इधर उसको पता लगता है कि ये जगह काफी ज्यादा बेस्ट रहेगी, तो वो मुंह मांगी कीमत पर इसको रेंट पे लेने को तैयार था। प्रॉपर्टी डीलर हैरान हो जाता है, उसको यकीन नहीं होता क्या इसको कितना ज्यादा मुनाफा होने वाला है। आगे वो कहता है कि ठीक है मैं रेडी हूँ आपको 3 लाख में इसको देने के लिए। और फिर वो बार बार यही कोशिश करता है कि अपने हीरो को कन्विंस कर सके। जहाँ अपना हीरो उसको प्यार से समझाता है कि देखो बात ऐसी है, अपना रेंट तुम थोड़ा और बढ़ा सकते हो। आगे तभी इसकी सेक्रेटरी इसको दिखाती है कि ये सारा फर्नीचर का सामान है जो कि हमें लाना होगा और हीरो मान जाता है कि ये सारा सामान ये लोग 8 लाख में खरीद के लाएंगे। आगे चल के वो काफी सारे फर्नीचर भी खरीदता है और फालतू की चीजें भी बहुत खरीदता है ताकि दबा के पैसा उड़ सके। वो अपने एक सेपरेट रूम भी खरीदता है जहां उसकी सेक्रेटरी उसको बताती है कि आपको काफी सारे रूल्स भी लगाने चाहिए नए एम्प्लॉयज के लिए। जहां हीरो कहता है कि देखो इन सबको तुम खुद संभाल सकती हो, कोर टीम्स को हमेशा मैं ही बुलाऊंगा, बाकी तुम्हें जिसको हायर करना है तुम उसको कर सकती हो। आगे उस सेक्रेटरी उसको ये भी कहती है कि आपको थोड़ा स्टाइलिश और अट्रैक्टिव भी बनना होगा।
और उसी के चलते अपना हीरो थोड़ा हेयर कट भी कराता है और महँगे कपड़े भी लेता है। हीरो फिर यही सोचता है कि उसको अगर और पैसे डुबाने होंगे तो उसको अपने बेस्ट फ्रेंड की तरह एक बेवकूफ़ चाहिए होगा। और तभी सीन शिफ्ट होता है और हम देखते हैं कि अपना हीरो गेमिंग कैफ़े में आ चुका है, जहाँ वो बाउंशू के बारे में पूछता है। तो देखो, बाउंशू नाम का जो लड़का है ना, इसको गेम की इतनी तगड़ी एडिक्शन लगी हुई है कि ये पिछले तीन साल से इसी कैफ़े में नॉन स्टॉप गेम खेलता रहता है, थोड़े बहुत पैसे कमाता है और इसी चक्कर में सारे सब्जेक्ट में फेल हो चुका है। इधर तभी वो उसके सामने ऑफ़र रखता है कि वो गेम डिज़ाइनर उसकी कंपनी में काम कर सकता है। बाउंशू पहले मना करता है, उसको देख के लगता है कि बहुत बड़ा स्कैमर होगा, लेकिन फिर अपना हीरो जाता है और मोटी सैलरी उसके टेबल पे रखता है और कहता है कि मुझे तुम्हारे जैसे लोगों की बहुत ज़रूरत है, भले तुम्हें गेम डिज़ाइन करना ना आती हो, लेकिन तुम गेम खेल सकते हो। और वहाँ पे काफ़ी हाई प्रोफ़ाइल कंप्यूटर भी होंगे और तुम वहाँ पे भी गेम खेल सकते हो फ्री में। ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। इधर बाउंशू भी बहुत रोता है क्योंकि काफ़ी टाइम बाद किसी ने उसके टैलेंट को समझा था। इधर अपना हीरो काफ़ी खुश था क्योंकि उसने दो हफ़्ते में काफ़ी ज़्यादा खर्चा कर लिया था और उसको उम्मीद थी कि उसने जिस तरह के लोगों को हायर किया है, उस तरह से उसकी कंपनी ज़रूर डूबेगी। और इसी सोच के साथ भाई अपना भाई बहुत गहरी नींद में सो चुका था। कुछ वक्त बाद ही जब उसकी नींद खुलती है, वो काफ़ी हड़बड़ी में ऑफ़िस की ओर जाता है। इधर तभी रास्ते में उसको एक लड़का मिलता है जो कि अपने हीरो से पूछता है कि क्या तुम भी इधर इंटरव्यू देने आए हो? वो उसको हाँ कह देता है। वो उसको कहता है कि मैं पास वाली कंपनी में काम करता हूँ, वहाँ पे ओवर टाइम बहुत होता है, इसलिए यहाँ पर दोपहर के वक्त लंच टाइम है, इसलिए इंटरव्यू देने आया हूँ। और तभी उसकी लिफ्ट के सामने उसका डायरेक्टर आता है। बेसिकली वो भी इंटरव्यू देने आया था। वो उसको कहता है कि यहाँ के रूल्स काफ़ी ज़्यादा स्ट्रिक्ट है लड़के तो मुझे नहीं लगता तुम्हारा यहाँ पे सिलेक्शन हो भी पाएगा। आगे वो उसको धमका कर ऊपर चला जाता है और जैसे ही अपना हीरो और वो आगे निकलते हैं, दोनों ब्यूटीफुल सेक्रेटरी अपने हीरो को गुड मॉर्निंग कहती है, जिससे वो समझ चुका था कि इस वक्त वो जिससे बात कर रहा था वो यहाँ का चेयरपर्सन है। आगे फिर वो उसका इंटरव्यू लेता है और इंटरव्यू के दौरान वो उसको बताता है कि भले तुम्हें छह महीने का वर्क एक्सपीरियंस क्यों ना हो तुम मेरे साथ यहाँ ज्वाइन हो सकते हो। फिर वो उससे सैलरी पूछता है। ये लड़का तो हज़ार सैलरी में ही रेडी था, लेकिन वो उसको कहता है कि तुम्हारे एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा होंगे, इसलिए तुम चार हज़ार ही ले लो। ये सुन के बहुत ज़्यादा खुश होता है क्योंकि उसने आज तक ऐसा चेयरपर्सन कभी नहीं देखा था। वेल तभी इसकी सेक्रेटरी इसके पास आकर कहती है कि कोई आपसे मिलना चाहती है। हीरो उसको अंदर बुलाता है और पता चलता है कि ये तो वही लड़की थी जिसने इसका डिसरिस्पेक्ट किया था। जहाँ लड़की उससे कुछ सवाल पूछती है कि क्या आप ये कंपनी सिर्फ़ प्रॉफिट के लिए चला रहे हैं? हीरो उसको मना करता है क्योंकि उसका मेन मकसद प्रॉफिट कमाना नहीं, प्रॉफिट गंवाना था। आगे पूछती है कि अगर आपकी कंपनी को प्रॉफिट नहीं होगा तो आप अपने एम्प्लॉयज़ को बाहर फेंक दोगे। हीरो उसको मना करता है। हीरो कहता है कि उसके लिए अपने एम्प्लॉय सबसे ज़्यादा कीमती है। बेसिकली अगर ये एम्प्लॉयज़ पे पैसा खर्च नहीं करेगा तो फिर कहाँ ही करेगा। बातों ही बातों में उसको लड़की काफ़ी अच्छी लगती है, जिस वजह से वो उस लड़की को हायर कर लेता है। आगे हम हीरो के सारे हॉस्टल के कलीग्स को देखते हैं, जो कि यही बात करते हैं कि आजकल पाए कहीं दिखाई नहीं देता। वो लोग फिर इस बारे में हीरो के दोस्त से पूछते हैं, जहाँ वो झूठ बोल देता है कि ये अभी आजकल पार्ट टाइम जॉब कर रहा है, जिस वजह से उसने वहीं पर एक जगह रेंट पे ले ली है। इधर हम देखते हैं कि अपने हीरो ने जितने लोगों को हायर किया था, वो सब के सब बस गेम ही खेले जा रहे हैं, कुछ कर नहीं रहे हैं। काफ़ी वक्त से उनको कोई प्रोजेक्ट नहीं मिला है। वहाँ पे जो लड़का था, ये भी कहता है कि मैं काफ़ी टाइम से बैठा हुआ मुझे कोई काम क्यों नहीं मिल रहा। तभी ये लड़की समझाती है कि शायद हमें काम इसलिए ना मिल रहा क्योंकि हमारा पहला काम यही हो कि हम गेम खेल के यूज़र्स को समझ सके।
इधर फिर ये बाओ से पूछता है कि तुम्हें क्या लगता है, तुम्हारा तो लेवल मैक्स है ना? वो कहता है कि मुझे इस बारे में नहीं पता, मेरे को सिर्फ एक ही काम मिला है कि मैं यहाँ पे गेम खेलूं। इधर हम अपने हीरो को देखते हैं जो कि घर पे बैठा बैठा सुस्ता रहा था। तभी अपने हीरो को बार बार वार्निंग मिल रही होती है कि घर पे बैठ के तुम्हें काम नहीं करना है, ऑफिस चले जाओ। इधर उसकी सेक्रेटरी सबको बता देती है कि तुम्हें ओवर टाइम करने की जरूरत नहीं है। इधर जितने एम्प्लॉयज तो कहते हैं कि ओवर टाइम हमें तो कोई काम ही नहीं मिल रहा है। तभी यहाँ पे पे आता है और सब लोग काफी खुश होते हैं कि अब उनको भर भर के काम मिलेगा। इधर वो आके उन सभी को बताता है कि कैसे उनकी पुरानी गेम काफी बड़ी हिट रही है, उनको प्रॉफिट भी बहुत ज्यादा मिले हैं, जिस वजह से वो लोग चाहते हैं कि इस बार वो एक फर्स्ट पर्सन शूटर यानी कि एक एफपीएस गेम बनाएंगे। आगे पाए बताता है कि उसने इन सभी को इसलिए हायर किया है क्योंकि ये लोग रुकी हैं और इनमें नया नया दिमाग है, इनकी क्रिएटिविटी लेवल काफी आगे जा सकती है, क्योंकि बाकी जो लोग एडवांस लेवल पर है उनके दिमाग ऑलरेडी कोडिंग से भर चुके हैं, जिस वजह से वो लोग और नई चीजों को सोच नहीं पा रहे हैं। और फिर अपना हीरो एक एक करके वहाँ पे जितने एम्प्लॉयज होते हैं उन सभी की तारीफों के पुल बांधता है। इधर अपना हीरो बाउंशु को भी कहता है कि तुम 24 घंटे बस गेम ही खेलते रहते हो ताकि तुम यूजर के इंटरफेस को समझ सको, इसमें भी बहुत बड़ी मेहनत लगती है, ये मेहनत कोई नहीं देखता। लोग फिर काफी खुशी में कहते हैं कि अब हम लोग मिलके काफी तगड़ा गेम बनाएंगे। हीरो उनको समझाते हैं कि तगड़ा गेम बनाने की जरूरत नहीं है, बस तुम लोग जो भी गेम बनाओगे और जो भी चीज ऐड करोगे उसके बारे में मुझे एडवांस में बता देना। आगे चल के अपना हीरो इन दोनों की गेम को देखता है और इन दोनों को कहता है कि तुम्हें स्टोरी के साथ थोड़ा छेड़खानी करनी होगी और गेम की स्टोरी को जितना लंबा बना सको उतना लंबा खींचना। वे ये दोनों ही बताते हैं कि अगर इन्होंने करा तो जो हार्डकोर गेमर्स होते हैं वो इस गेम को कभी नहीं खेलेंगे। आगे वो उन दोनों को पोजीशन देता है और कहता है कि मुझ पर भरोसा रखो, मैंने जो सोचा है उस हिसाब से ही करना। आगे इन सभी को ऑर्डर देते हुए अपने हीरो को काफी खुशी मिलती है और फिर वो अपने ऑफिस से जाने लगता है। ऑफिस से जाते वक्त वो बाउंशु को देखता है और वो देखता है कि ये तो ओवर टाइम गेम खेल रहा है, लेकिन उसके ऊपर ज्यादा ध्यान नहीं देता और वहां से चला जाता है। जाता भी हम देखते हैं कि ये लड़का भी इसके साथ ही था और इन दोनों को ओवर टाइम करते काफी टाइम गुजर जाता है। इन दोनों को समझ नहीं आता है कि ये कौन सी स्टोरी पे काम करे। बाउंशु उसको समझाता है कि देखो ज्यादा स्ट्रेस डालने की जरूरत नहीं है, वरना तुम भी बाकी की तरह सिर्फ दूसरों की कॉपी ही करोगे। वो उसको समझाता है कि तुमने हमारे बॉस को देखा है, हमारे बॉस में एक काबिलियत है कि वो कम पैसों में बढ़िया बढ़िया चीजों पे काम करते हैं, हमें भी वैसी करना होगा, हमें इंपॉर्टेंट चीजों में ज्यादा पैसा खर्च करना है और छोटी मोटी चीजों में बहुत कम पैसा खर्च करना है। वेल आगे ये दोनों लड़के ही गेम के ऊपर बात करते हैं कि ये दोनों ही मिलके गेम में ज़ॉम्बीज को भी ऐड करेंगे और जितने भी फायरिंग बटन होंगे उनको काफी पास रखेंगे ताकि कोई प्रॉब्लम ना हो सके। इधर वो लोग सोचते हैं कि स्टोरी मोड के लिए वो एक साइड कैरेक्टर के लिए एक छोटी लड़की रखेंगे जिसके बोलने में ज्यादा पैसा खर्च होगा, इसलिए हम लोग उसको गूंगा ही छोड़ेंगे। वेल आगे चल के सुबह हो चुकी थी जहाँ पे बाउंशु ने अपने सारे वेपन इसको दिखा दिए थे और ये काफी ज्यादा खुश था और ये प्रॉमिस करता है कि बहुत तगड़ी गेम बनाएगा। इधर यहाँ पे हीरो का दोस्त बाउंशु के लिए खाना लेकर आ चुका था और उसको शक हो जाता है कि भाई ये भी कहीं ओवर टाइम तो नहीं कर रहा था। तो बस अब देखना ये है कि आगे चल के इस बंदे का क्या होने वाला है। बाय the way अगर तुम जेन्युइनली चाहते हो कि मैं इसका पार्ट टू बनाऊं तो यार दबा के सपोर्ट कर दो, मतलब फैला दो इस वीडियो को। और हाँ, पार्ट टू के लिए भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन भी प्रेस कर देना और वीडियो को लाइक करो यार, और फटाफट कमेंट किया करो क्योंकि जितने कमेंट करोगे उतनी एंगेजमेंट मिलेगी मुझे। बाकी मेरे पुराने एक्सप्लेन किए हुए एनिमेस को भी देख सकते हो चैनल पे। चलो फिर मिलेंगे इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।